दोस्तों department of health and research में कुछ Data Entry Operators की Vacancy आई है दोस्तों। तो आज हम इस Video में बात करेंगे कि आपको अप्लाई कैसे करना है और सबसे बढ़िया बात यह है दोस्तों कि 12th पास मांगा है। तो इस Video में हम सब कवर अप करेंगे, फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है, एज क्राइटेरिया, सैलरी वगैरह सब कुछ हम इस Video में बात करेंगे। काफी लोगों के क्वेश्चंस होते हैं कि सर इसको मेल या फीमेल भर सकते हैं क्या, नहीं भर सकते हैं, अदर स्टेट्स के भर सकते हैं, तो सब चीजों के क्वेश्चन इसमें होंगे। बहुत से क्वेश्चंस होते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अपने चैनल को लाइक करो, Video को शेयर करो, सब्सक्राइब करो और आप अगर मुझसे डायरेक्ट इंटरेक्ट करना चाहते हैं किसी भी कंसर्न के रिगार्डिंग तो आप ज्वाइन बटन पे क्लिक करके बात कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो Vacancy निकली है दोस्तों वो निकली है अंडर में department of health research, ministry of health and family welfare, government of India के अंतर्गत। अब दोस्तों आपका सवाल होगा कि ये सरकारी है या प्राइवेट है, कैसी कॉन्ट्रैक्ट की है, तो मैं आपको बता दूं ये जो पोस्ट है दोस्तों ये प्योरली कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस है, इसमें परमानेंट होने के कोई भी आसार नहीं है। तो आप ये मत सोचिएगा कि ये परमानेंट है, लग जाएंगे तो परमानेंट हो जाएंगे, और ऐसा भी नहीं है कि आपको एकदम से निकाल दिया जाएगा। वो होता है दोस्तों कि वर्कलोड पे डिपेंड होता है कि आपको कितना वर्क दिया जाए। अब हम आते हैं अपनी अगली बात पे। अगर आप Data Entry Operator के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको क्या-क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। आपको 12th पास चाहिए, 12th पास के साथ-साथ टाइपिंग आपको आनी चाहिए। और दोस्तों डिजायरेबल में होता है कि माइक्रोसॉफ्ट वगैरह आपको, एमएस वर्ड वगैरह आपको आना चाहिए चलाना, क्योंकि अगर आपको टाइपिंग आती है तो वो कंपलसरी है। डेटा एंट्री में आप डेटा एंटर करोगे तो वो माइक्रोसॉफ्ट वगैरह में ही करोगे, तो ऑब्वियस है वो आपका होना कंपलसरी है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं सैलरी की। दोस्तों दो, दो तरीके की पोस्ट है डेटा एंट्री में भी, grade A, group A, group B. तो दो आपको बता दूं, जो ग्रेड ए की पोस्ट है उसमें 17,000 सैलरी और जो ग्रेड बी की पोस्ट है उसमें 18,000 की सैलरी है। एज मांगी गई है दोस्तों ग्रेड ए में मांगी गई है 18 से 25 साल और ग्रेड बी में मांगी गई है 18 से 30 साल। तो काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये, 30 साल तक के कैंडिडेट्स इसको भर सकते हैं बड़े आराम से। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि आपको इसमें क्या-क्या इंस्ट्रक्शन है, कब इसकी लास्ट डेट है। फॉर्म आपको भरना है, एक application form का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, उसका प्रिंट आउट निकाल लेना, उसको फॉर्म भरना और उसके साथ सारे अपने डॉक्यूमेंट्स लगा के एक पीडीएफ बना के मेल कर देना। मेल आईडी आपको मैं बता दूंगा, डिस्क्रिप्शन में भी बताऊंगा और आपको अभी बता देता हूं बोल के भी, ताकि आप समझ सको। I C M R R C D I at the rate nic dot in, इस पे आपको मेल कर देना है। दूसरी बात बता दूं, 20 सितंबर से पहले पहले आपको मेल कर देने अपने सारे डॉक्यूमेंट्स। अब दोस्तों आपका सवाल था कि इसको सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा, तो दोस्तों ये क्या करेंगे, जैसे आप अपने डॉक्यूमेंट्स भेजोगे तो उसके बाद ये लोग आपसे वाया मेल मेल के थ्रू आपसे कॉन्टैक्ट करेंगे फॉर इंटरव्यू। वर्चुअल इंटरव्यू होगा, घर पे बैठ के ही आपका इंटरव्यू होगा, आपको जाना कहीं नहीं है। अब दोस्तों क्वेश्चन दूसरा ये था कि इसको कौन कौन भर सकता है और मेल फीमेल भर सकते हैं नहीं भर सकते। इसको कोई भी पूरे इंडिया में कहीं से भी भर सकते हैं, इसमें ऐसी कोई क्लैरिफिकेशन नहीं है। तो आप कहीं से भी हो आप इस फॉर्म को भर दीजिए, क्योंकि आपका एक भी रुपया नहीं लगेगा। सेकंड थिंग ये है कि दोस्तों इसमें काफी लोग मुझसे ये पूछते हैं कि दोस्तों बात कर लेते हैं कि आपकी जो जॉब लोकेशन होगी वो कहाँ की होगी। तो मैं आपको बता दूं कि जो आपकी जॉब लोकेशन होगी वो होगी असम। तो मैं प्रेफरली भी आपको ये सजेस्ट करूंगा, अगर आप वहां के नियर बाय हैं तो आप तब इस फॉर्म को ज्यादा अच्छे से भरना, मतलब आप इस फॉर्म को जरूर भरना, क्योंकि जॉब नियर बाय असम है, असम में ही आपकी पोस्टिंग होगी। तो मैं आपको यही सजेशन दूंगा कि आप इसको जरूर भरें। और S C S T OBC के लिए age relaxation government of India के अकॉर्डिंग है, वो आप इसका नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं। और कोई क्वेरी के लिए दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में मुझसे बात कर सकते हैं। All the very best, thank you so much for watching my.